नमस्कार मित्रों एवं मेरे प्यारे बच्चों।
बच्चों क्वेश्चन नंबर 19 ये हमारी डेली लाइफ से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए क्या कहा है इसमें, एक्सरसाइज 5.2 से 19 है ना। Subba Rao started work in 1995 at an annual salary of rupees 5000 and receive an increment of rupees 200 each year. In which year did his income reach rupees 7000 rupees? वो कह रहा है कि एनुअल सैलरी ने साल भर में उसको फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलते थे। किसको? सुब्बा राव को। इन्होंने 1995 में कहीं पर काम करना शुरू किया। जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय रहते हैं ना, आप जानते ही होंगे आसपास कोई होगा आपके परिवार में भी, तो उनको जैसे पूरा वन ईयर का फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलता है। अब उसको क्या कहा है कि एक साल बाद उसको दो सौ रुपये बढ़ जाएँगे। तो फर्स्ट ईयर उस उनको कितना मिलेगा annual salary? Five thousand rupees. Next year क्या हो गया, उस उनको टू हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा मिलेंगे, यानी दो सौ रुपये इंक्रीमेंट लग गया, यानी वृद्धि हो गई। तो नेक्स्ट ईयर जो है उसका वो उसको एनुअल सैलरी मिलेगी five thousand two hundred rupees. इसके बाद नेक्स्ट फिर टू हंड्रेड फिर बढ़ जाएँगे, तो फिर नेक्स्ट हो जाएगा five thousand four hundred rupees. तो एवरी ईयर उसको इंक्रीमेंट कितना मिल रहा है सुब्बा राव को? टू हंड्रेड रुपीज़। यानी जब शुरू किया था फाइव थाउजेंड, फिर सैलरी बढ़ती जाएगी धीरे धीरे। तो वो यूँ पूछ रहे हैं कि सैलरी कौन से ईयर में सेवन थाउजेंड रुपीज़ मिलेगी उसको। तो देखिए हमारे हमने जो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बना दिया, फर्स्ट ईयर तो उसको फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे, सेकेंड ईयर उसको मिलेंगे फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड, फिर five thousand four hundred and so on आगे बढ़ते जाएँगे। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पूछा है कि सेवन थाउजेंड रुपीज़ कौन से ईयर में हो जाएँगे। तो अगर इसको यहाँ पर अगर हम देखें तो ये एपी बन रही है, टू टू हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस आ रहा है। तो इसको अगर हम ए वन नाम दे देते हैं, ए टू ए थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, अभी मालूम नहीं है, तो ए एन। तो इस एन का वैल्यू निकालना कि कौन से ईयर में सेवन थाउजेंड रुपीज़ हो जाएँगे। सो ये चूँकि ये क्या है कि एपी है, है ना, तो हमने इसको सवाल को क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करना शुरू किया। तो हमको क्या मालूम है, ए एन टर्म, तो let A N is equal to seven thousand rupees, यानी एंथ ईयर में उसको सेवन थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे बच्चों। तो यहाँ पर डिफरेंस क्या आ जाएगा बच्चों, डिफरेंस हो जाएगा A two minus A one. तो ए टू है five thousand two hundred minus five thousand, Is equal to two hundred rupees, यानी डिफरेंस आपका टू है। तो ए एन को हम क्या लिखते हैं बच्चों? ए एन को लिखते हैं A plus N minus one into D is equal to seven thousand. Seven thousand दिया, सेवन थाउजेंड लिख लेंगे। ए का वैल्यू हमारे पास है बच्चों five thousand rupees, N minus one as it is रहा, डी का वैल्यू आपके पास है two hundred is equal to seven thousand. ये फाइव थाउजेंड इधर माइनस कर दिया हमने, तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या मिलेगा देखिए, एन माइनस वन अभी ऐसे ही रखा आपने, मल्टीप्लाई टू हंड्रेड भी ऐसे ही, ये हो गया seven thousand minus five thousand. So this implies N minus one multiply two hundred is equal to, ये मिला आपको टू थाउजेंड। अब इस टू हंड्रेड को नीचे डिवाइड कर दीजिए, यानी डिवाइड कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, इधर बचेगा N minus one is equal to two thousand by two hundred. तो ये इसको दो जीरो से दो जीरो इससे कैंसिल किया तो टेन, यानी N minus one is equal to आपको टेन मिल गया। This imply N minus one is equal to ten, तो एन इज इक्वल टू हो जाएगा ten plus one means eleven. तो आपको इलेवेंथ ईयर में उसकी सैलरी कितनी मिलेगी उसको, सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो बच्चों लास्ट में एक लाइन और लिख दीजिएगा, hence in eleventh year of the service Subba Rao received an annual salary rupees seven thousand. तो क्वेश्चन को एक बार और देख लीजिए बच्चों, बहुत आसान क्वेश्चन है, सिर्फ एपी बनाना है आपको। कह रहा है कि फर्स्ट 1995 में उसको फाइव थाउजेंड रुपीज़ सैलरी मिलती है, अगले साल दो सौ रुपये बढ़कर मिलेगी यानी एनुअल सैलरी, तो फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड, फिर दो सौ बढ़ जाएगी तो फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो हमारी एपी इस प्रकार से बन गई। अब उन्होंने पूछा सेवन थाउजेंड कौन से ईयर में मिलेगी, यानी एन का वैल्यू निकालना था इसमें। तो हमने यहाँ पर क्या करा, ए एन बराबर सेवन थाउजेंड मान लिए और ए एन का फार्मूला लगा के ए और डी का वैल्यू पुट कर दिया, तो एन इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया बच्चों, इलेवन। तो इलेवेंथ ईयर जो होगा उसमें उनको सैलरी कितना मिलेगी सुब्बा राव को, सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पर आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट होता है बच्चों। Okay, thank you, have a nice day. बच्चों question number twenty last question है इस एक्सरसाइज का फाइव पॉइंट टू से। Ramkali saves rupees five in the first week of a year, है ना, यानी रामकली जो है अपने उसको जो भी इनकम होती है या जो भी कमाती है उससे पाँच रुपये वो सेव करती है फर्स्ट वीक में, है ना, पहले सप्ताह में पाँच रुपये बचाती है।
And then increase her weekly saving. अब वो अपनी वीकली सेविंग में थोड़ा थोड़ा वृद्धि कर रही, इजाफा कर रही है ना, तो कितना बढ़ा देगी अगले वीक में उस वो 1.75 रुपीज़ और बढ़ा देती है, यानी फर्स्ट वीक में वो फाइव रुपीज़ सेव कर रही है, तो सेकेंड वीक में वो क्या करेगी, इसमें 1.75 रुपीज़ और ऐड करके कितना सेविंग कर लेगी, 6.75 रुपीज़ करेगी। फिर नेक्स्ट वीक में, थर्ड वीक में वो क्या करेगी, इस जो 6.75 था इसमें भी 1.75 इंक्रीज करके रुपीज़ 8.50 कर लेगी, यानी 1.75 इंक्रीज करती जा रही है, करती जा रही है। तो वो यूँ पूछ रहा है क्वेश्चन में, इफ इन एंथ वीक, यानी एंथ वीक में उसकी सैलरी जो है, नहीं, उसकी सेविंग जो है वो 20.75 रुपीज़ हो जाती है, तो कौन से नंबर का वीक होगा जिसमें उसकी सैलरी मतलब सेविंग है 20.75 हो जाती है। तो हमने इस अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या मान लिया कि एंथ वीक में उसकी सैलरी जो है, सेविंग जो है बच्चों 20.75 हो जाएगी। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमने जो लिस्ट बनाई है वो एक एपी बन रही है, क्योंकि इन सब में कितना इंक्रीज हो रहा है, यानी डिफरेंस है 1.75 रुपीज़ का। तो एपी जो हो गई है वो क्या एपी बन गई बच्चों, यहाँ पर पहले फर्स्ट वीक में उसको फाइव रुपीज़ मिला, फिर सेकेंड वीक में 7.5 हो जाएगा, फिर थर्ड वीक में 8.50 हो गया। तो वो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उसने पूछा कि ये 20.75 जो है कौन से वीक में होगा, तो इनको चूंकि ये एक एपी बन रही है तो इसको नाम दे दिया A one, A two, A three और ये ए एन। तो यहाँ पर एंथ ए टर्म जो है वो कितनी है बच्चों, 20.75। This implies A N को हम लिखेंगे प्यारे बच्चों A plus N minus one into D is equal to 20.75। अब डी जो है अभी हम जानते हैं डी डिफरेंस जो है कॉमन डिफरेंस, चूँकि ए पी है तो 1.75 का, चाहे तो निकाल लीजिए यहाँ A two minus A one कर देंगे तो D is equal to A two है 6.75 माइनस फाइव, तो ये डिफरेंस आ गया 1.75। ठीक है बच्चों, तो ये वैल्यू हम यहाँ पर रख रहे हैं तो क्या मिल जाएगा देखिए, ए का वैल्यू है five plus N minus one as it is रखा आपने, डिफरेंस जो है वो कितना है? One point seven five is equal to twenty point seven five. पहले फाइव को उधर माइनस करिए तो क्या आ जाएगा? N minus one one point seven five is equal to twenty point seven five minus five. तो माइनस फाइव करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव बच्चों। और यहाँ n minus one multiply one point seven, तो मल्टीप्लाई को इधर ले जाकर हमने डिवाइड कर दिया वन पॉइंट सेवन फाइव। तो वन पॉइंट सेवन फाइव से फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव को अगर डिवाइड करें, डिवाइड करने का एक और तरीका, अगर डेसिमल हटाएँगे तो नीचे हंड्रेड लगेंगे, इसका डेसिमल हटाएँगे तो ऊपर, यानी ये हो जाएगा पंद्रह सौ पिचहत्तर में एक सौ पिचहत्तर से डिवाइड कर दीजिए, या फाइव से पहले कैंसिल कर लीजिए। देखिए डेसिमल हटा देते हैं तो ये हो जाएगा फिफ्टीन सेवेंटी फाइव और वन सेवेंटी फाइव, है ना। ये डेसिमल इनके दोनों के इक्वल प्लेस है ना, तो रिमूव ऊपर हंड्रेड नीचे हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा। अब आपको इसको कैंसिल करना है तो फाइव से कैंसिल कर लीजिए, थोड़ा छोटा हो जाएगा। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव और फिर फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर फाइव से डिवाइड कर दीजिए इसको, फाइव सेवन जा है ना थर्टी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी और फाइव थ्री जा, और सेवन से सिक्सटी थ्री में डिवाइड करेंगे तो नाइन टाइम्स जाएगा। कितनी बार जाएगा बच्चों? नाइन टाइम, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिला, this implies n minus one is equal to nine या एन is equal to हो जाएगा nine plus one means ten. तो टेन जो आंसर है, एन का वैल्यू रिक्वायर्ड आंसर हो गया। हैंस आप क्या लिख देंगे, hence n is equal to ten, यानी टेंथ वीक में जो है उसका जो सेविंग है वो कितना रुपीज हो जाएगा बच्चों, ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव। एक बार और देख लीजिए, क्वेश्चन में कहा है फर्स्ट वीक में फाइव रुपीज़, फिर one point seven five increase करती जा रही है तो आपकी से, सेविंग हो गई सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, फिर one point seven five increase किया तो एट पॉइंट फाइव जीरो। तो हमको एक प्रकार से एपी ये जो लिस्ट दी हुई इसके अकॉर्डिंग मिल गई। अब वो उसने पूछा कि ये कौन से वीक में ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा, तो हमने एंथ वीक मान लिया, तो A N twenty point seven five हो गया, ये यहाँ पर लिख दिया। तो ए एन का वैल्यू लिखा, फिर ए और डी का वैल्यू लिख रखकर हमने एन का वैल्यू निकाल लिया, तो एन इक्वल टू टेन आया और यही हमारा आंसर है बच्चों, है ना। Okay, thank you, have a nice day. और बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस पर लाइक करिए, कमेंट्स भी करिए। अगर आपको कोई समस्या आती है तो कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करिए तो मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। और अगर अच्छा लगता है तो कमेंट्स करिए तो मैं और अच्छा करने की कोशिश करूँगा। Okay, thank you, have a nice day.